देश में हड्डियां तक कपकपा देने वाली ठंड अब शुरू हो चुकी है। संभावना जताई जा रही है कि ठंड में और बढ़ोतरी हो सकती है। आलम यह है कि हर कोई ठंड से बचता हुआ दिख रहा है। सड़कों व हाईवे पर वाहनों के पहिए थम गए हैं, वाहन रेंगते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि कपकपी वाली ठंड ने अब हरियाणा में भी दस्तक दे दी है। रात का पारा सामान्य से आठ डिग्री नीचे पहुंच गया है। हिसार में यह माइनस एक पॉइंट दो डिग्री रहा। यह दिसंबर माह में 24 साल में सबसे कम है। इससे पहले 10 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को तापमान माइनस एक पॉइंट आठ डिग्री रहा था। वहीं करनाल में दिन का तापमान 12.9 डिग्री दर्ज किया गया, जो सामान्य से 6 डिग्री कम है। एचएयू हिसार के मौसम विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर मदन खीचड़ के अनुसार अरब सागर से नमी वाली हवाएं आएंगी। इससे 2 जनवरी के बाद हल्की से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। कृषि विशेषज्ञों के अनुसार ठंड और बारिश से चौबीस पॉइंट सत्तासी लाख हेक्टेयर गेहूं समेत इकतीस पॉइंट छियासी लाख हेक्टेयर में खड़ी रबी की फसलों को फायदा होगा। दिल्ली में रिकॉर्ड तोड़ ठंड पड़ रही है। नए साल के पहले दिन का तापमान 1.1 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। ये 14 साल बाद सबसे कम टेम्परेचर है। इससे पहले जनवरी 2006 में 0.2 डिग्री का तापमान दर्ज किया गया था। मौसम विभाग के मुताबिक सबसे कम मिनिमम टेम्परेचर पिछले साल जनवरी में 2.4 डिग्री दर्ज किया गया था। यहां आपको बता दें कि भोपाल समेत मध्य प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में साल के आखिरी दिन भी ठंड का कहर जारी रहा। भोपाल में रात के तापमान में गिरावट दर्ज की गई। दिन का तापमान 24.4 डिग्री दर्ज किया गया। रात के तापमान में 0.3 डिग्री की गिरावट हुई। यह 9.9 डिग्री दर्ज किया गया। गुरुवार रात भोपाल में 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ठंडी हवाएं भी चली थी। ग्वालियर, धार, नरसिंहपुर, राजगढ़ और खजुराहो में कोल्ड डे रहा। मौसम वैज्ञानिकों ने 2 जनवरी से भोपाल में बादल छाने और हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। मालवा निमाड़ के कई इलाकों में बारिश और ओले गिरने की भी संभावना जताई गई है। यहां यह भी बता दें कि माउंट आबू माइनस चार पॉइंट चार डिग्री के साथ सबसे सर्द रहा। फसलें पाले की चपेट में हैं। मौसम वैज्ञानिकों ने पश्चिम विक्षोभ सक्रिय होने से शुक्रवार से कई इलाकों में हल्की बारिश और ओलावृष्टि की संभावना जताई है। अगले 24 घंटे में जयपुर, अजमेर, झुंझुनू, सीकर, टोंक, कोटा, बूंदी, धौलपुर समेत कई जगह बारिश और ओले गिरने के आसार हैं। पंजाब के सभी जिलों में शीतलहर और गहरी धुंध के कारण ऑरेंज अलर्ट जारी है। बता दें कि बुधवार रात तक भटिंडा में पारा जीरो डिग्री दर्ज किया गया था। 4 जनवरी तक शीतलहर रहने का येलो अलर्ट जारी किया गया है। 1 से 4 जनवरी के बीच कई जगह बारिश हो सकती है। जब किसी इलाके में अत्यधिक सर्दी, गर्मी या फिर बारिश होती है तो मौसम विभाग रेड, ऑरेंज, येलो अलर्ट जारी करता है। जब किसी शहर का मौसम सामान्य है तो उसे ग्रीन कैटेगरी में रखा जाता है।
इस समय पंजाब ऑरेंज अलर्ट पर है, यानी घर से निकलते हुए सजग रहना होगा। बताते चले कि नए साल के पहले दिन का तापमान 1.1 डिग्री नोट किया गया है, जो 14 साल बाद सबसे कम टेम्परेचर है। नए साल में ये हड्डियां तक कपकपा देने वाली सर्दी की आशंका जताई जा रही है। 2 जनवरी के बाद हल्की से मध्यम स्तर की बारिश भी हो सकती है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.